Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। Shiba Inu को लेकर सभी के मन में बहुत ज़्यादा आशावादी आशावाद रहता है और सभी Shiba Inu को लेकर कई सपने देखते हैं कि Shiba Inu आने वाले समय में 2021 की तरह फिर से करोड़पति बनाएगा और हम Shiba Inu से अच्छा खासा पैसा कमाएंगे। चैटबॉट और गूगल बार्ड और बहुत सारे एआई टूल भी अलग अलग प्राइस प्रेडिक्शन Shiba Inu को लेकर देते हैं। कई एक्सपर्ट की तरफ से भी Shiba Inu को लेकर बड़े हिट मारने की संभावित भविष्यवाणियाँ की गई है। अगर मेरी पर्सनल राय मानो तो Shiba Inu में काफ़ी ग्रोथ है, काफ़ी फ्यूचर इसका ब्राइट है। अगर आप लॉन्ग टर्म इसको ले होल्ड करते हैं तो मेरे हिसाब से निसंदेह Shiba Inu खासा प्रॉफिट यहाँ पर देगा, जिसमें अनएक्सपेक्टेड रिटर्न शामिल है। तो ऐसे में संभावित आज हम एक मैटर के ऊपर बात करने वाले हैं जहाँ पर हम संभावना दिखा रहे हैं कि यदि मासिक कारोबार इसका वन ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाता है, ठीक है, तो Shiba Inu की कीमत में कितना उछाल हो सकता है। मार्केट में इस टाइप की न्यूज़ काफ़ी चल रही है जहां पर Monthly Volume वन Tln तक हिट होने के बाद Shiba Inu का पोटेंशियल प्राइस सर्ग क्या रहेगा, और इसके बाद एक बड़ी न्यूज़ Shiba Inu को लेकर निकली है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो एंड तक वीडियो वॉच करना, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। संभावित यहाँ पर बताया गया है कि ओपन एआई चैटबॉट यानी कि चैट जीपीटी के आकलन के अनुसार यदि शिबा का जो मासिक यानी कि मंथली जो बिजनेस कारोबार है वन ट्रिलियन डॉलर तक बढ़ जाता है तो Shiba Inu की जो प्राइस है ना वो यहाँ तक पहुँच जाती है, ठीक है, यानी कि point zero zero one dollar तक Shiba Inu की प्राइस आप देख पाएंगे। वर्तमान में अगर हम देखें तो Shiba Inu की जो प्राइस इस रेंज पे चल रही है, BTC सत्तावन के आसपास चल रहा है और इसमें अभी काफ़ी मतलब एक तरीके से उछाल आने की संभावनाएं बताई गई है और दृढ़ विश्वास इन्वेस्टरों को है कि आने वाले समय में इसमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ है। अगर हम विश्लेषकों की माने तो टोकन के लिए कई जो टारगेट है वो डिसाइड है और क्रिप्टो मार्केट क्रिप्टो बाज़ार को प्रभावित करने वाले कई कारक यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं कि Shiba Inu में संभावित उछाल जो इसका 45 का लेवल है वो अचीव यहाँ पर जल्द ही कर सकता है इस लेवल को मार्केट इस लेवल को यानी कि जो 45 का लेवल था उसको अचीव मार्केट कर सकता है संभावित उछाल, और ये जो डाउन ट्रेंड है ये ख़त्म हो सकता है। अब यहाँ पर अगर हम वन ट्रिलियन की बात करें तो क्या यहाँ पर बताया गया है इस न्यूज़ में, वो भी ज़रा देख लीजिए। तो Shiba Inu के लिए वन ट्रिलियन Monthly Volume की बात करें तो चैट जीपीटी से Shiba Inu की संभावित कीमत का आकलन करने के लिए मासिक ट्रेडिंग मात्रा वन ट्रिलियन की जाती है। तो पिछले महीने अगर हम देखें तो Shiba Inu बारह ट्रिलियन के आस बारह बिलियन के आसपास था, तो वन ट्रिलियन से लगभग अगर देखें तो इतना बिलियन कम है, ठीक है, अगर वन ट्रिलियन तक जाना है तो इसको।
उस हिसाब से अगर हम देखें तो एआई क्या कहता है, एआई चैटबॉट हाइलाइट्स को अगर हम देखें तो वो यहाँ पर बताया गया है कि आने वाले समय में ट्रेडिंग वॉल्यूम और कीमत के बीच संबंध पर प्रकाश डाला गया है और आने वाले समय में बताया गया है कि चैट जीपीटी के अकॉर्डिंग Shiba Inu का प्राइस बढ़ेगा। यहाँ पर जोर देकर कहा गया है कि यदि ट्रेडिंग वॉल्यूम किसी भी कॉइन का बढ़ता है तो उससे उस कॉइन की जो प्राइस है उस पर सीधा इम्पैक्ट पड़ता है। हालांकि इसमें और भी चीज़ें फैक्टर करती है, लेकिन कहीं ना कहीं ट्रेडिंग वॉल्यूम आमतौर पर रुचि और संभावित कीमत उछाल की ओर संकेत देता है। तो ऐसे में विश्लेषण के समय अगर हम देखें तो आने वाले समय में इसमें 12 बिलियन से 1 ट्रिलियन तक का सफ़र तय करने के लिए बहुत ज़्यादा वॉल्यूम की आवश्यकता है। तो ऐसे में एक चीज़ यहाँ पर गौर करी गई है कि आने वाले समय में इसमें संभावित जो अनुपात है वो बढ़ने वाला है यहाँ पर। और यहाँ पर जोर देकर कहा गया है कि यदि इस लेवल तक Shiba Inu को जाना है तो उसके लिए लगभग इसमें कितनी ग्रोथ परसेंट की आवश्यकता है। तो इसमें बताया गया है कि यदि 7,832% मार्केट इंक्रीज़ हो जाता है तो ये लेवल अचीव कर सकता है, यानी कि पॉइंट जीरो जीरो वन का लेवल जो है Shiba Inu अचीव कर सकता है। अब 7,832% इंक्रीज़ मार्केट मेरे हिसाब से कोई बड़ा भारी बात नहीं है। अगर मार्केट एक बड़ी रेंज के साथ जाता है तो ये टारगेट अचीव कर सकता है। दूसरी बड़ी बात, यदि बुल रन यहाँ पर शुरू हो जाता है अक्टूबर के बाद तो भी यार इस टारगेट को अचीव कर सकता है, क्योंकि एक जीरो अगर किल करेगा ना मार्केट तो 500% अगर बढ़ गया तो एक जीरो किल कर लेगा, और दो जीरो के लिए इसको चाहिए कम से कम 7000%, साढ़े छः हज़ार परसेंट। तो इस लिहाज से अगर इस लेवल को साढ़े सात हज़ार परसेंट मार्केट बढ़ गया तो Shiba Inu point zero zero one के लेवल को अचीव कर लेगा। इस लिहाज से दिलचस्प बात है कि Shiba Inu इस लेवल को जो असंभव सा लक्ष्य है वो कहीं ना कहीं संभव होता हुआ दिख रहा है। हालांकि ये कठिन है, कई एक्सपर्ट एजेंसियां यहाँ पर बता रही है कि ये जो टारगेट है थोड़ा कठिन ज़रूर है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है, क्योंकि काफ़ी प्राइस प्रेडिक्शन इस ओर दावा भी कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जोर देकर कहा गया है कि केवल क्वांटिटी और जो प्राइस है उसको प्रभावित कई चीज़ें करती है। ऐसा नहीं है कि हमने सोच लिया तो कोई फैक्टर यूज़ नहीं होगा। तो वॉल्यूम प्राइस को फैक्टर को इम्पैक्टिंग करने के लिए कई चीज़ें यहाँ पर बताई गई है जो सीधे उसको टारगेट करती है, जिसमें चैटबॉट ने Shiba Inu के व्यापार की मात्रा में ग्रोथ को कई सक्षम कारणों पर प्रकाश डाला है, जिसमें सबसे मेन चीज़ है आपूर्ति और डिमांड। अगर हम देखें तो वर्तमान में आपूर्ति बहुत ज़्यादा है, यानी कि सप्लाई Shiba Inu की बहुत ज़्यादा है और डिमांड अभी थोड़ी कम है।
तो सप्लाई और डिमांड का खास खासा खेल है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं सप्लाई को या तो कम करनी पड़ेगी या तो फिर Shiba Inu को डिमांड अपनी बढ़ानी पड़ेगी। दोनों में से एक चीज़ आपको यहाँ पर कम कर, मतलब कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, क्योंकि आपूर्ति में चेंज, जैसे कि टोकन को बर्निंग करो या फिर बढ़ी हुई मांग कीमतों को प्रभावित कर सकती है। तो इसलिए अगर टोकन बर्निंग भी होती है तो सप्लाई यहाँ पर कम होगी, जिससे जो डिमांड है वो भले ही कम भी रहेगी तो भी बढ़ जाएगी, और अगर डिमांड बढ़ गई तो भले ही सप्लाई इतने भी है तो भी यार काम चल जाएगा। लेकिन दोनों एक साथ होना ज़रूरी है या फिर दोनों एक दूसरे के विपरीत काम करना ज़रूरी है। सेकंड यहाँ पर बताया गया है कि इसके अपकमिंग प्रोजेक्ट Shiba Inu आगे किस टाइप से बढ़ता है, क्योंकि देखिए लॉन्च करना और उसको एग्जीक्यूट करने में ज़मीन आसमान का अंतर है। अभी वर्तमान में शिबा को देखें तो शिबा के तीन टोकन मार्केट में आने की तैयारी में हो चुके हैं, जिसमें बॉन्ड टोकन, लीश टोकन आ चुके हैं, एक और टोकन आना है तो तीन टोकन है। दूसरा नीचे देखें तो शिबा स्वैप इसका बड़ा प्रोजेक्ट है जो कि अभी मार्केट में वर्तमान में एग्जिस्ट कर रहा है। और नीचे अगर हम देखें तो कम से कम शिबेरियम एक बड़ा प्रोजेक्ट है इसका। शिबेरियम से काफ़ी उम्मीद है क्योंकि शिबेरियम बड़ी ब्लॉकचेन में शामिल हो सकता है फ्यूचर में और शिबा को डायरेक्ट यूज़र नए ला के दे सकता है जो शिबा टोकन को बाई सेल करेंगे। इसके अलावा शिबोशी एनएफटी बड़ा रोल है इसका, ये भी बड़ा प्रोजेक्ट है। और अगर हम देखें तो मेटावर्स और वेब थ्री मैगजीन ऐसे कई प्रोजेक्ट है जिसमें ये काम कर रहा है वर्तमान में। लेकिन देखिए लॉन्च हो जाना लेकिन उनको लंबे टाइम तक एग्जीक्यूट करना बड़ी सवाल है। तो यहाँ पर शिबा टीम को, शिबा को अगर इस लेवल तक पहुँचना है दो जीरो के साथ वन का लेवल, तो इन सभी प्रोजेक्ट को रेगुलर बेस पर आगे बढ़ाना होगा, इनके ऊपर वर्क करना होगा, काम करना होगा, तभी जाके शिबा इस लेवल को अचीव कर सकता है। तीसरा यहाँ पर फैक्टर बताया गया है टीम। किसी भी प्रोजेक्ट को आगे ले जाने के लिए मजबूत टीम की ज़रूरत रहती है, मजबूत टीम की रिक्वायरमेंट रहती है। और Shiba Inu की टीम अभी हाल ही में तो मजबूती के साथ खड़ी हुई है, लेकिन फ्यूचर में क्या किस टाइप से आगे बढ़ती है वो एक बड़ा सवाल है। अगर टीम को एक्टिव रहती है, टीम अच्छा कुछ करती है तो, तो ये भी कहीं ना कहीं बड़ा रोल प्ले यहाँ पर कर सकता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो शिबा की जो मार्केटिंग है वो भी यहाँ पर एक फैक्टर है। अगर मार्केटिंग में शिबा टोकन अभी जैसे हाल ही में कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है, मार्केटिंग को लेकर आगे नहीं बढ़ रहा है, कुछ स्पेंड भी नहीं कर रहा है, तो शिबा टोकन को मार्केटिंग पर भी ध्यान देना चाहिए, जो कि मार्केटिंग कहीं ना कहीं शिबा को बहुत आगे तक ले जा सकती है। तो ये कुछ सवाल थे, ये कुछ पॉइंट है जो कि फैक्टर है जो सीधे डायरेक्ट इम्पैक्ट कर सकते हैं शिबा की प्राइस को। बट खेल सिंपल सा है सप्लाई और डिमांड का। जैसे सप्लाई और डिमांड, सप्लाई कम होगी डिमांड बढ़ेगी, ऑब्वियसली Shiba Inu अच्छे खासे हिट के साथ जाएगा। और अगर वन ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाता है तो Shiba Inu की संभावित कीमत में भी बड़ा उछाल आएगा।
और यहाँ पर हम जो टारगेट या जो लक्ष्य लेकर आगे बढ़ रहे हैं वो अचीव होता हुआ कहीं ना कहीं दिख सकता है। तो I hope ये वीडियो एंजॉय किया होगा। एक न्यूज़ और आई थी जिसको यहाँ पर मैं डिस्कस करना चाहूँ, जहाँ पर टेंगेम करके एक वॉलेट है जहाँ पर इसने वीज़ा के साथ जो पार्टनरशिप करी है एज ए पेमेंट में Shiba Inu की। तो ये भी एक अच्छी न्यूज़ है जो शिबा को वर्ल्ड वाइड एक्सेप्ट करवा रही है अलग अलग कंपनियों की तरफ से। तो ये पार्टनरशिप कहीं ना कहीं जो शिबा है उसको भी एक तरीके से फ़ायदा देने वाली है। तो मिलते हैं नए वीडियो में, नमस्कार।